हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज फ्रेंड्स हम बात करेंगे कि बिना खर्चे के बगीचे में फूलों को किस तरीके से हम अपने भर सकते हैं, अपने बगीचे में बहुत सारे फूल हम ला सकते हैं। तो उसका क्या तरीका है वो मैं आपको बताऊँगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम ले लेते हैं, हमारे पास प्लांट है मैरी गोल्ड। मैरी गोल्ड के आपने देखे होंगे प्लांट जो है सब जगह मिल जाते हैं, कहीं भी आसानी से। ये ऐसा कॉमन सा प्लांट है, ये सब जगह मिल जाता है। तो इससे हम जो है अपने बगीचे को बिल्कुल फूलों से भर सकते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट है फ्रेंड्स फूलों वाले, तो इन सभी के बीज बनते हैं और सभी के बीज हम इसी तरीके से, यही तरीका है सभी के लगाने का। तो ये देखिए मैरीगोल्ड की बात करते हैं आज। तो फ्रेंड्स हमारे पास जैसे कि मैरीगोल्ड के ये मेरे पास फूल हैं, ये देखिए। तो ये मैंने खुद ही जो है अपने आप ही तैयार किए हैं, ये मैं नर्सरी से नहीं लाई हूँ। और ये बिल्कुल घर का नेचुरल प्लांट है, बिल्कुल इसमें मैंने कोई भी ऐसा कुछ नहीं ला करके कहीं से डाला है या लगाया है। तो मैं बिल्कुल इसकी आपको बताऊंगी कि मैंने इसको किस तरीके से तैयार किया है। तो फ्रेंड्स जो हमारे पास प्लांट होते हैं तो उस प्लांट का क्या करते हैं, जैसे कि अब हमने हमारे पास एक ये देखिए फूल है, जब हमारा फूल तैयार हो जाता है तो उसको हम तोड़ लेते हैं, सूख जाता है तो उसका हमारा क्या होता है, बीज तैयार हो जाता है। तो इसको हम इस तरीके से तोड़ लेंगे फ्रेंड्स, और तोड़ने के बाद उसको ये देखिए इस तरीके से इसको हम यहाँ पर डाल देंगे। ये देखिए इसके बीज मैंने इसमें ये डाल दिए हैं। और बीज डालने के बाद फ्रेंड्स इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी सी हम मिट्टी डाल देंगे। मिट्टी हमें इसकी किस तरीके से बनानी है वो भी मैं आपको बता रही हूँ। तो इसमें फ्रेंड्स जो है हमें मिट्टी लेनी है और उसमें सैंड लेनी है और वर्मी कंपोस्ट लेना है। तीनों को मैं बराबर मात्रा में ले लेती हूँ, रेत भी और मिट्टी भी और कंपोस्ट भी, तीनों को मैंने बराबर मात्रा में ले लिया है फ्रेंड्स। तो उसको क्या करते हैं, फिर मिक्स कर लेते हैं अच्छे तरीके से। मिक्स करने के बाद हमारी मिट्टी तैयार हो जाती है। तो इन बीज को हम डाल देते हैं और बीज के ऊपर यहाँ मिट्टी डालकर इसको हमने तैयार कर लिया। तो फ्रेंड्स हमारे पौधे फिर उग के आ जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से छोटे छोटे से पौधे निकल आते हैं। ये मैंने फूल को तोड़ के डाला था और ये देखिए प्लांट हमारे निकल के आ गए फ्रेंड्स। तो जब हमारे प्लांट इस तरीके से निकल के आते हैं तो बहुत सारा हमारा पूरा गमला भरा हुआ होता है, तो हम उनको अलग अलग कर लेते हैं किस तरीके से। तो इसमें से हम जो है फ्रेंड्स प्लांट निकाल लेते हैं। ये छोटे छोटे से जैसे हमारे प्लांट है तो इसको हम इस तरीके से उंगली की सहायता से ऐसे निकाल सकते हैं। मैं आपको दिखाऊं निकाल के, ये देखिए इस तरह से हम अपने प्लांट निकाल लेंगे। और उन प्लांट को उन प्लांट को फ्रेंड्स आपके पास छोटी छोटी सी पोलोथीन होंगी जो आप बगीचे के में प्लांट लाते हैं, उनकी पोलोथीन होती है छोटी छोटी सी, तो मैं उन पोलोथीन को फेंकती नहीं हूँ। तो इस तरीके से हम उनको सबको डिवाइड कर अलग अलग करके डिवाइड करके लगा लेते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर सा एक मेरा प्लांट तैयार हो गया। तो इस तरीके से मैंने ये देखिए सारे प्लांट अपने इस तरीके से अलग अलग करके लगा दिए हैं फ्रेंड्स। जब हमारे प्लांट इतने बड़े हो जाते हैं फ्रेंड्स तो इनकी हम पिंचिंग कर लेते हैं। ये जो मैरीगोल्ड का प्लांट होता है फ्रेंड्स, ये बीज से भी उग जाता है और हम इसकी कटिंग करके भी उगा सकते हैं।
जिस तरीके से ये देखिए, ये जो हमारे प्लांट है, अगर हम इसकी इस तरीके से डंडी तोड़ लेंगे, यहाँ से डंडी तोड़ के और इसको हम लगा देंगे तो वो हमारा प्लांट तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। ये मैंने जो है कटिंग से तैयार किए थे ये वाले प्लांट, ये देखिए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं, इनकी कटिंग आप तोड़ तोड़ के लगा सकते हैं, तो इससे क्या होगा, हमारे प्लांट चल जाते हैं और ये बीज से भी तैयार हो जाते हैं। दोनों तरीके से आप इसको जो है बना सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। तो मैं आपको दोनों तरीके बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स जब आपके प्लांट ये इतने बड़े हो जाते हैं तो इनकी फिर हम पिंचिंग कर देते हैं। पिंचिंग करने से क्या होता है, चार पांच ब्रांचें निकल के आ जाती हैं। फिर वो जो चार पांच ब्रांच हमारी निकलती हैं उनकी फिर से पिंचिंग कर देंगे। उसके बाद हमारा जो है पौधा पूरा घना हो जाएगा, भर जाएगा, पूरा गमला हमारा भर जाएगा। और गमला जब हमारा भर जाता है फ्रेंड्स तो उसके बाद उस पर फूल आने शुरू हो जाते हैं। देखिए इस तरीके से मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए मेरा गमला, मैंने पिंचिंग करके किस तरीके कितना मेरा ये देखिए भरा भरा गमला है पूरा। और इसके अंदर फ्रेंड्स मैंने फिर उसके बाद कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया है, बस वो मिट्टी जो मैंने तैयार की थी उसी मिट्टी का ये रिजल्ट है। और ये देखिए इस तरीके से इस पर ये फूल आ रहे हैं बहुत सारे। तो हो गए ना फ्री में तैयार हमारे फूल, ये देखिए। तो इसी तरह से हम जो है अपने बगीचे में फूल ही फूल कर सकते हैं और हमारा कोई भी खर्चा भी नहीं होता। तो ये तरीका होता है फ्रेंड्स अपने जो है बगीचे में कम बजट में बिल्कुल भी बिना खर्चे के ही हमने ये प्लांट अपने तैयार किए हैं। तो इसी तरीके से आप फ्रेंड्स बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं और अपने बगीचे को फूलों से भर सकते हैं। तो ये हो गए हमारे प्लांट तैयार। तो फ्रेंड्स आपको मेरी जानकारी कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं अगली जानकारी के साथ। Okay bye.